खबर है मध्य प्रदेश के सीवी जिले से जिले में आज अचानक तेज हुई बारिश से कई धान खरीद केंदर में धान भीग जाने का मामला सामने आया है सिहावल शेत्र में आज जोरदार बारिश होने से धान खरीद केंदरों की खुली पूल सिहावल के सोन बर्सा धान खरीद केंदर में हजारों क्वेंटल किसानों की धान बारिश में भीग गई बताया जा रहा है कि उप्त समीती द्वारा बारिश से बचाओ के कोई इंतजाम नहीं किये गए थे वही फसल बिक्री करने गए किसानों की धान भी पानी में भीग गई और किसान खरीद केंदर में परिशान होते रहें जबकि मौसम बेभाग द्वारा पहले से ही आगाह किया गया था कि जल्धी रिवा सभाग के विभिन्न छेत्रों में जिलों में बारिश होने की संभाव आखिर इतनी बड़ी नुकसान की भरपाई कैसे हो पाएगी क्या किसान की गेली हुई धान अब समीती प्रबंधक लेगा क्यूंकि जब तक धान नहीं सूख जाती खरीदी नहीं की जा सकेगी और दो तीन दिन मौसम खुलने के आसाद नजर नहीं आ रहे हैं पोल खुल पोस्ट के लिए सिहावल से राध वहोर केवट की रिपोर्ट